हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं जोतिश रदन केंद्र के एस्ट्रो वार्ता चैनल में दर्शकों आपका बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत है मैं हूँ आचारे पंडित सर्वदानंद शर्मा और आज आपके साथ जिस विशे पर हम चर्चा करेंगे वो विशे जो है सूर्य देव को लेकर के है कि सूर्य देव जो अपना राशी परिवर्तन करने जा रहे हैं कब कर रहे हैं कौन सी राशी में प्रवेश होगा यह सब आपको बताएंगे और इसके साथ साथ यह तो बताया ही जाएगा आपको साथ ही जब इनका प्रवेश दूसरी राशी में होगा आने अगली राशी में वो कौन सी राशी होगी और जब इनका प्रिवेश वहाँ पर होगा तो बारे राशियों के उपर ये किस प्रकार का प्रभाव देंगे इसके विशह में आज हम आपको जानकरी देंगे तो आईए चर्चा आरम करते हैं सूरे देव जो की करने हैं अपना राशी परिवर्तन 16 नवंबर 2020 को दिन सौमवार होगा प्रहते 6 बच कर 53 मिनट पर ये इनका राशी परिवर्तन होगा और इस दिन जो हैं सूरे देव अपनी नीच राशी तुला से निकलेंगे क्योंकि अभी वर्तमान में उनका जो संचार हो रहा है वो तुला राशी में हो रहा है और तुला राशी में सूरे देव नीच इस सिती में होते हैं और 16 नवंबर जैसा कि मैंने कहा 2020 को दिन सौमवार प्राते 6 बच कर 15 मिनट पर ये अपनी नीच राशी तुला से निकल जाएंगे और अपनी मित्र राशी विर्ष्चिक में प्रिवेश करेंगे च्योंकि मित्र राशी इसलिए है कि विर्ष्चिक राशी के जो सौमी है वो मंगल है और मंगल जो है सूर्य के परम मित्र है तो ये भिन भिन राशीयों के जातकों को किस प्रकार का प्रभाव देंगे 15 दिसंबर 2020 तक क्योंकि ये लगभग एक महिने रहेंगे विर्ष्चिक राशी में 16 नवंबर 2020 से ले करके और 15 दिसंबर 2020 तक तो आई आरम करते हैं कि सबसे पहले आरम करेंगे मेश राशी के जातकों के लिए बताएंगे कि क्या इस सिती रहेगी सूर्यदेव के जो प्रभाव हैं उनके कारण किस प्रकार के प्रभाव आपके जीवन में इसे एक महीने के अंदर सूर्यदेव देने वाले हैं तो आईए चर्चा करते हैं मेश राशी के विशों जो जातक हैं उनके लेकर के तो देखिए विद्या के छेत्र में रुकावते रहेंगी छात्रों को जो मेश राशी के जातक हैं और परिणाम भी प्रतिकूल रहेंगे विद्या से संबंदित ज तथा परिवार के साथ संबंदों में कमी बनेगी और धनकी हानी हो सकती है इस अफदी में और स्वास में भी कुछ गड़वण रहेगी। वरिशव राशी आपके अपने कारोबार या रोजगार में समस्याएं पैदा होंगी और समस्याओं के चलते हुए आपके कार्यों में आपको सफलता मिलने में भी कठनाईयों का सामना करना पड़ेगा। वेवाहिक संबंदों में आपके कमी बनेगी। सुक्सुविधाओं का लाब भी इस अफदी में पूर्ण रूप से आप नहीं उठा पाएंगे। मिथुन राशी मिथुन राशी के जातों को लोन आदी लेने में कठनाईयों का सामना करना पड़ सकता है। अगर पहले से ही आपने आवेदन दिया हुआ है लोन वगेरा के लिए तो उसमें भी विलंब होगा। स्वास्त भी आपका प्रभावित रहेगा इस अवधी में प्राकरम में आपके कमी बनेगी खर्चों की आपके उपर अधिकता रहेगी। करकराशी संतान को लेकर कष्ट रहेगा। छात्रों को उनकी कड़ी मेहनत के बावजूद भी उनके अपेक्षा के अनुकूल प्रणाम प्राप्त नहीं हो पाएंगे। इस अवधी में महत्कून निर्णे अगर आप नाने तो ये आपके लिए काफी हित कर होगा। धन की हानी हो सकती है तथा परिवार के सदस्यों के साथ आपके मतबेद पैदा हो सकती है। सिंग राशी माता की और से सहयोग प्राप्थ होगा आपको अब हम आपको बताएंगे सिंग राशी के विशन तो देखिए सिंग राशी के जातकों को किस प्रकार का सूर्देव इस अफधी में प्रणाम देने जा रहे हैं माता की ओर से सहयोग एवं उनके प्यार में कमी महसूस होगी आपको इस अवधी में अपनी सुख सुविधाओं में वियवधान पैदा होते हुए दिखाई देंगे इस समय अवधी में अगर आप अपना घरी अवाहन बेचना चाहते हैं मित्रों क्योंकि इस बात की संभावना बहुत अधिक बनी हुई है कि आपको अपने घरी अवाहन का या तो उचित दाम ना मिले जितनी वैल्यू है उससे कम मिले या कुछ और समस्या हो जाए उसको ले करके कन्या राशी आपका अपने प्राक्रम में कमी बनेगी आपका आलसी सोभाव बनेगा इस अबधी में यात्राएं लापकारी नहीं हो पाएंगी छोटी मोटी बिमारियां आपको परिशान करेंगी भाग्य का पूरी तरह साथ आपको नहीं मिल पाएगा तसा आपको अपने तुला राशी, इसे एक महीने में आपके आय से अधिक खर्चे भी हो सकते हैं, आय में कमी होगी कहने का भाव यह है कि इस अफधी में आपको जितनी बढ़िया आय होनी चाहिए थी उसमें कमी या बाधा आप महसूस करेंगे मित्रों की और से भी आपको साफधान रहना चाहिए, उन पर आख बंद करके विश्वास ना करें स्वास में भी आपके कुछ कमी रह सकती है ब्रिश्चिक राशी, आपको अपने रोजगार एवं व्यापार में कठनाईयों का तो सामना करना ही पड़ेगा इस अफधी में, साथ ही आपके अपने कार्रे छेतर में भी जो कार्रे करने हैं आपको जो आपने प्रोजेक्ट्स हैं, जुम्मेदारियां हैं, जो अपने हातों में लिया हुआ है, जिनको आप एज टास्क करना है या करना है तो ऐसे सभी कार्यों को पूरा करने में विखन-बाधाओं का भी सामना आपको करना पड़ेगा आपके अपने विभाग में हो सकता है कि आपके मांसमान में भी कुछ कमी हो हो धनू राशी एगर धनू राशी के जाटक विदेश में रहकर अपना रोजगार आदी कर रह तो उनके कारेकाल को आगे की ओर भ़ने में या बढ़ा भ़वाने में अगर वह अपना और समय आगे बढ़ाना चाहते हैं वहाँ पर रह करके जिसको वीजा कहते हैं वीजा अपना और जादा लेना चाहते हैं तो उसमें उनके कार्यकाल को आगे की और बढ़ने में थोड़ी समझ से आ सकती है बाधाय आ सकती है यदि आप विदेश जाने की तैयारी कर रहे हैं मान लीजेगा कि आप अप को problems face करनी पड़ेंगी समस्याइं आपको आएंगी या फिर ये भी हो सकता कि डिले हो जाए चीजों में समस्या ये भी एक समस्याई है कि किसी ना किसी कारण डिले हो जाए पैंडिंग पड़ जाए या कोई ऐसी वज़े बन जाए उच्छी शिक्षा प्राप्ति में भी आ सकती हैं छात्रों को समस्याई यानि कि जो छात्र धनुराशी के जा तक उच हाई एजुकेशन ले रहे है उनके लिए भी समस्याई आ सकती हैं रुकाविटें परिशान हैं मकरराशी आपका संतान यहली कि माता प्ता की और हमारा इशारा हैं कि आप संतान की और से आपका मन्यशान रहेगा क्योंकि इससवदी में उनकी जो शिक्षा समंदित प्रजश्ट प्रणाम है वह निराश और अधिक खानी उठानी पड़ सकती है कुम्राशी आप कुम्राशी के जातकों को अपने रोजगार में समस्याइं आ सकती हैं जैसा कि अगर आप पदोर नतीव अगरा कोई ऐसा मिलने का कोई पहले से तै था आपको इस सरीके का कोई आपके वरिष्ट अधिकारियों तोरह कोई इस प्रकार का इंडिकेशन दिया गया था तो किसी ना किसी कारण उसमें रुकावट पैदा हो जाएगी अकस्मात लेकिन आपको चिंता करने की आवश्यक्ता नहीं है हम यह कहना चाहरे हैं यह रुकावट सिर्फ इस समय अवधी में ही संभव है 15 दिसंबर को सूरे जैसे ही अपनी राषी से निकलेंगे विर्श्चिक राषी से तो परिस्टियों में धीरे धीरे सामाने ता सुधार होगा मीन राशी आप मीन राशी के जातकों के सूरे छटे भाव के स्वामी है यानि के छटे भाव के जिसको हम शष्ट भाव भी कहते हैं या सिक्स हाउस भी कहते हैं उसके लॉर्ड हैं और भाग्य भाव में सित्थ होने के कारण स्वास्त प्रभावित होगा साथ ही भाग्य में कमी होगी उच्छी शिक्षा प्राप्ती में भी आएंगी समस्याई अपना जो आपका आलसी सोहाब जो बनेगा उसको त्यागने का कोशिश करें अगर आपने अपने कर्मों पर अधिक बल देने की अपनी योजना बनाई और उस पर कार्य किया तो परिस्थितियां आपके जो हैं वो सामान ने बनी रही तो ये था बारे राशियों के जो जातक हैं उन पर इस एक महिने में 16 नमबर से और 15 दिसंबर के बीच में किस-किस परकार के प्रभाव वो देंगे तो अभी आपको हम ये और बता दें कि देखिए ये तो रहा उनके प्रभाव अब अगर आप चाहते हैं कि इन प्रभावों में कमी हो तो एक ही उपाय है सूर्यदेव की उपासना सूर्यदेव की उपासना आपने करनी है उनको नित पृति दिन इस नानादी से जब आप फ्री हो जाए तो उनको प्राते काल में जल अर्पित करें तांबे के कलश से यही विधी होती है और उसमें एक चुक्ती आप मिला लीजिए कुम-कुम यह उनको आप अर्पित करें जल और साथ में और अधिक्रपा उनकी चाहते हैं कि आपको प्राप्त हो तो आप उनके मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं एक माला कम से कम ओम-घ्रणी-सूर्या-ए-नमाह बहुत आसान सरल मंत्र है एक सो आठ बार कर लेंगे दस मिनट में हो जाएगा तो ये आप जरू करें फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ जैसा हमने बताया है कि उस प्रकार की समस्याएं हैं लेकिन अभी बनी हुई हैं तो आप रविवार के दिन गुड़ और अनाज जो ग्यहू होता है ये किसी ब्रहमण को दान कर दें अपने हाथों से एक किलो मतलब सवा किलो सवा दो किलो इस प्रकार कर सकते हैं थोड़ा गुड़ साथ में दें तो ये आप कर लीजेगा ये उपाये हैं बड़े सरल रासान उपाये हैं और आपको ये भी बता दें कि ये जो हमने राशी के आधार पर जो आपको फलित बताया है सूर्य आपकी कुंडली में जो पहला घर है वहां पर जो राशी मौजूद है उसी के बेस पर यानिके मान लीजे आपकी कुंडली सिंग लगन की कुंडली है उसमें जो पांच अक्षर है वो पहले भाव में लिखा हुआ है तो इसका मतलब सिंग लगन हो गया तो आप उसको इस्थित होती है उसके आधार पर आपको हम ये राजशी फलकी चर्चा करते हैं अब आपके समझ में आ गया होगा तो अब आपको ये प्रोग्राम हमारा पसंद आया है तो इसको लाइक कीजे शेयर कीजे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ ही जो हमारा बैल आईकन है उसको अवश्य दवाईए ताकि जो भी आने वाले समय में नए वीडियोज हैं हमारे कारेक्रमों के वो आप तक पहुँच सकें और आप उनका भी समय अनुसार अपने लाप प्राप्त कर सकें इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद जैमातादी